हाय गाइस, इस वीडियो में हम ये सवाल करेंगे buy and sell stocks के transaction अलाउड। तो ये इस सीरीज़ का छठा सवाल है, आखिरी सवाल है। इस सीरीज़ में हमने पांच सवाल ऑलरेडी कर चुके हैं। तो अगर आप इस सवाल पर पहले वाले सवाल करने के बाद आएंगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। मैं समझाता हूँ सवाल क्या है। एक शेयर है, उसके आपको छः अलग अलग दिनों के रेट दे रखे हैं, ठीक है, और आपको एक नंबर दिया गया है के। वो के नंबर ये बताता है कि कितनी transactions आप कर सकते हो, कितनी बार बाय और कितनी बार सेल कर सकते हो। एक और नोट है कि कोई ओवरलैपिंग transaction नहीं हो सकती, मतलब आप ऐसा नहीं कर सकते हो कि लगातार दो बार बाय कर लें और फिर एक साथ सेल करें। बाय बाय सेल सेल नहीं कर सकते। बाय सेल, एक transaction खत्म हुई फिर दूसरी बाय सेल, ऐसी ऐसी के नंबर ऑफ transactions आप कर सकते हैं। तो आपको बताना आप मैक्सिमम कितना प्रॉफिट बना सकते हैं, ये आपका सवाल है, ठीक है। तो लाइए, ये क्लासिकल dp का सवाल है, तो इसको हम ज़्यादा आराम से मुझे लगता है एनालाइज कर पाएंगे। Let's try to do it, ठीक है। तो मैं एब्स्ट्रैक्ट आपको बताता हूँ, एब्स्ट्रैक्ट बताने के बाद एक टेस्ट केस से इसको हम आ, करके देखेंगे, ठीक है। तो ये लीजिए, वैसे तो बॉक्सेस बने हुए थे, हमें फैंसी बनने की ज़रूरत नहीं है। इनफैक्ट हम बॉक्सेस बने हुए हैं तो हम कुछ और करते नहीं हैं, ठीक है। तो इस तरफ इस तरफ मैंने प्लॉट की हैं transactions और इस तरफ प्लॉट किए हैं days days. तो ज़ीरोवां दिन, पहला दिन, दूसरा दिन, तीसरा दिन, चौथा दिन, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारहवां, बारहवां। और इस तरफ transaction, एक भी transaction नहीं, एक transaction, दो transaction, तीन transaction अलाउड, चार transaction अलाउड, पाँच, छः transactions में मैं मैक्सिमम कितने पैसे बना लूँगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ का मीनिंग आप सोच के बताइएगा। यहाँ का मीनिंग ये है, नौवें दिन तक अगर मैक्सिमम तीन transaction अलाउड हों तो आप कितने पैसे बना लें। अगर नौवें दिन तक आप, ज़रूरी नहीं कि नौवें दिन ही आपने तीसरी transaction करी है, नौवें दिन से पहले भी आप तीनों की तीनों कर सकते हैं, हो सकता है आपने चौथे दिन तक ही तीनों कर दी हो। तो नौवें दिन तक तीन transactions को यूज़ करते हुए आप मैक्सिमम कितने पैसे बना सकते हो, वो यहाँ स्टोर होगा, ठीक है। तो देखिए बहुत ही सिंपल है, बहुत ही साधारण है। किस पे डिपेंड करेगा? ये इस पे डिपेंड करेगा कि आठवें दिन तक ही अगर तीनों transaction कर दी हैं तो वो ऑफकोर्स नौवें दिन तक तीनों transaction में कितना maximum profit होता है उसको कंट्रीब्यूट करेगा। ये आपको सॉल्व करना है कि नौवें दिन तक मैक्सिमम तीन transaction करके मैं कितने पैसे बना सकता हूँ। तो अगर ये मैं पहले सॉल्व कर चुका हूँ, मैं इसको ऐसे ऐसे सॉल्व कर रहा हूँ, अगर मैं ये पहले सॉल्व कर चुका हूँ कि आठवें दिन तक तीन transaction करके मैक्सिमम कितने पैसे बना सकते हैं, तो वो तो ऑफकोर्स यहाँ पर कंट्रीब्यूट करेगा, यूं कहीं अपना स्कोर कंट्रीब्यूट करेगा। और क्या कंट्रीब्यूट करेगा देखिएगा जरा। अगर जीरोवें दिन तक ही आपने दो transaction कर दी हैं तो तीसरी transaction जीरोवें दिन और नौवें दिन के बीच में हो जाएगी।
तो यहाँ वाली value plus array of nine minus array of zero, buy on array of zero and sold on array of nine, यहाँ सेल कर दें तो ये पैसा आएगा आपके पास। इस दिन बाय किया था तो माइनस हो जाएगा एरे ऑफ जीरो प्लस यहाँ वाला प्रॉफिट। देखिएगा और देखिएगा, अगर पहले दिन ही दो transaction कर दी हूँ, पहले दिन तक ही दो transaction कर दी हूँ, फर्स्ट जीरो वन पहले दो दिनों में ही दो transaction कर दी हैं, तो तीसरी transaction इस दिन और नौवें दिन के बीच में हो जाएगी। तो ये वाली value plus prices of nine minus R prices of one. अगर दूसरे दिन तक आपने ये सेकंड टूथ डे तक आपने दो transaction कर दी हैं, उससे जितने पैसे बन रहे हैं plus prices of nine minus prices of two. यहां पर क्या स्टोर्ड एक बार सोच के देखिएगा कि तीसरे दिन तक अगर दो transaction कर दी हैं तो मैक्सिमम कितने पैसे बनेंगे, वो यहाँ पे स्टोर्ड है। तो दो transaction हो गई, हमें तो तीन transaction चाहिए, तो तीसरी transaction कहाँ होगी, इस तीसरे दिन और नौवें दिन के बीच में। तो वो कितना वैल्यू फेच करेगी, prices of nine minus prices of three. यहाँ बाय कर लिया, यहाँ सेल कर लिया, दो transaction यहाँ तक हो गई थी, तीसरी transaction ये हो गई, तो एक कैंडिडेट ये बन जाएगा। एक कैंडिडेट क्या होगा, ये वाला स्पॉट की value plus prices of nine minus prices of four. एक कैंडिडेट क्या होगा, प्राइसेस ये, ये वाली value plus prices of nine minus prices of five, ये वाली value plus prices of nine minus prices of six, ये वाली value plus prices of nine minus prices of seven, ये वाली वैल्यू ये क्या है देखो, आठ दिनों में दो transaction करी हैं, तो तीसरी transaction कब हुई, आठवें और नौवें दिन के बीच में, तो उसकी वैल्यू कितनी होगी, prices of nine minus prices of eight. आठ दिनों में दो transaction का पैसा यहां भरा हुआ है, that plus prices of nine minus prices of eight, ये आपकी तीसरी transaction हो गई। तो ये सारे आपस में कैंडिडेट फाइट करेंगे, मतलब दिस वैल्यू इसके अंदर तीनों transaction हो चुकी हैं तो और कुछ नहीं आएगा। आपको चाहिए था नौवें दिन तक तीन transaction में कितने पैसे हो सकते हैं, उसको बनाने के लिए ये सारे कैंडिडेट आपस में फाइट करेंगे। कैसे, ये वैल्यू तो यूं यूं फाइट करेगी क्योंकि ये आठ ही दिन में तीन transaction कर चुकी है, अगली transaction हो नहीं रही, तो ये value as it is complete करेगी। अब ये वाली वैल्यू कैसे कंप्लीट करेगी, आठ दिनों में दो transaction हुई है, तीसरी transaction के नाम का कुछ होगा, वो क्या होगा, prices of nine minus prices of eight. यहाँ तक हो गई दो transaction और तीसरी transaction हो गई नौवें और आठवें दिन वाली के बीच में, यहाँ का बाय यहाँ का सेल, तो prices of nine minus prices of eight. तो this versus this value plus prices of nine minus prices of eight versus this plus prices of nine minus prices of seven versus this plus prices of nine minus prices of six, so on and so forth. ठीक है, अब थोड़ा एग्जांपल लेके इसको बनाते हैं। um, हम एक टेस्ट केस ले लेते हैं, लेट से मुझे मालूम नहीं हमारे पास यहाँ क्या टेस्ट केस है। ओके, तो पहले छः हमें ये दिए गए हैं, एक ही transaction बोली गई है, तो let us we will solve it for three transactions, कि तीन transaction अलाउड होती और ये हमें कीमतें दी गई हैं। तीन transaction अगर अलाउड होती तो कितना पैसा बनता, तो zero transaction allowed, one transaction allowed, दो transaction, तीन transaction अलाउड। जीरोवा दिन कितने दिन है हमारे पास, ये एक दो तीन चार पाँच छः, zero one two three four five. छोटा सा dp है, ज़्यादा दिक्कत नहीं होनी चाहिए, तो I am sure we would be able to do it. ठीक है, साथ बने रहिएगा, आपका साथ बहुत ज़रूरी है।
सॉरी इसकी ज़रूरत ही नहीं है, डब्बे हैं हमारे पास। तो यहाँ के रेट्स लिख देता हूँ। यहाँ नौ रुपये थे, यहाँ छः रुपये थे पी कीमत, यहाँ सात थी, यहाँ छः थी, यहाँ तीन थी, यहाँ आठ थी, ठीक है। तो ये जो इंडेक्स है ना, इनके पैरों में छोटे छोटे लिख देते हैं। तो ये आपके जो ऊपर लिख दिए हैं, ये हैं रेट्स ऑन डिफरेंट डेज और ये है नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन्स। तो देखो यहाँ क्या स्टोर्ड है, यहाँ क्या स्टोर्ड है, इस दिन तक, इस दिन तक अगर मैक्सिमम दो transaction अलाउड होती तो कितना प्रॉफिट होता, ठीक है। अब देखो पहली रो में तो जीरो आ जाएगा, क्यों आ जाएगा, एक भी transaction अलाउड नहीं है, बिना transaction करे पैसा कैसे कमाओगे, नहीं कमा पाओगे, ठीक है। और पहले दिन जीरो में ही दिन, अगर उसी दिन आपको कितनी मर्जी transaction अलाउड हो, आप जीरो रुपये बना सकते हैं। क्यों, एक transaction अलाउड भी हो, उसी दिन खरीद के उसी दिन बेचना है तो जीरो रुपये। दो transaction भी अलाउड हो तो पहले ही दिन ही खरीदा, फिर सेल कर दिया, फिर दोबारा खरीदा, फिर दोबारा सेल कर दिया, रेट बदल नहीं रहा तो जीरो रुपये। और तीन transaction अलाउड होती तो भी B S B S B S करके जीरो रुपये। अगर आपके पास एक ही दिन अलाउड होगा तो रेट चेंज नहीं हो पाएगा, जीरो रुपये बनेंगे। तो ये वैलिड एरिया है, ठीक है। अब अगर एक ही transaction अलाउड हो, एक transaction अलाउड हो, तो ये एक वाली रो है आपकी, तो आपको सॉल्व करनी है। तो देखिएगा हमने क्या करना था इस केस में, आ, किसी भी जेनरिक जगह के लिए बताता हूँ। जैसे इसको आप सॉल्व कर रहे हैं, तीसरे दिन दो transaction अलाउड हैं, या इसकी भी नहीं, इस कोने की बात करते हैं, इस दिन आप तीन transaction की बात कर रहे हैं, तो इससे पहले वाले दिन तक ही अगर तीन transaction हो चुकी हैं, एक तो ये बात है, या इस दिन तक दो transaction हुई हैं तो तीसरी transaction इन दोनों के बीच में हो जाएगी। इस दिन तक तीन transaction, दो transaction हो चुकी हैं तो तीसरे दिन तक, ये थर्ड डे है ना, अगर दो transaction हो चुकी हैं तो तीसरी transaction इनके बीच में हो जाएगी, या यहाँ तक अगर दो transaction हो चुकी है तो तीसरी यहाँ हो जाएगी, या यहाँ तक अगर दो transaction हो चुकी है तो तीसरी यहाँ हो जाएगी, या यहाँ तक अगर दो transaction हो चुकी है तो तीसरी यहाँ हो जाएगी। तो this value versus this plus इन दोनों का गैप, क्योंकि एक transaction इनके बीच में हो रही है, वर्सेस दिस प्लस इन दोनों का गैप, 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 ठीक है। तो let us now try to solve it. देखते हैं हमारे पास क्या तरीका है यहाँ के लिए। या तो ये भाई साहब कि इससे पहले दिन ही हमें एक, एक transaction चाहिए ना, या तो इससे पहले दिन ही एक transaction हो गई हो, वो एक बात है, या इससे पहले दिन जीरो transaction हुई हो और एक transaction अब हो जाए। तो अगर एक transaction अब होती तो छः माइनस नौ माइनस तीन मिलते, ठीक है। और इससे पहले दिन ही अगर एक transaction हो गई तो जीरो मिलते, तो हमारे लिए जीरो बेटर है। ध्यान से सोचिएगा क्या बोला है मैंने, देखिएगा अगर इससे पहले दिन ही, इससे पहले दिन ही एक transaction हो जाती, उसी दिन transaction होती तो जीरो रुपये बचते हैं, क्योंकि रेट बदल नहीं रहा उस दिन। या उससे पहले दिन अगर जीरो transaction हुई होती और जो एक transaction है वो आज इस दिन और इस दिन के बीच में हो रही है, तो आपके पास six minus nine minus three rupees बचेंगे। तो जीरो प्लस माइनस थ्री होता minus three versus this zero, तो जीरो ही आंसर आ गया।
भगवान करे आपने ध्यान से सुना हो, आगे बनाने की कोशिश करूंगा, तो देखते हैं आपको समझ में आएगा कि नहीं आएगा। लेट्स सी, मैं यहाँ ट्राई करता हूँ। तो हमें चाहिए दूसरे दिन तक एक transaction में कितने मैक्सिमम पैसे आ सकते हैं। ओके, पहले दिन तक ही एक transaction हो गई हो, एक तो ये चीज़ है, या पहले दिन तक एक भी नहीं हुई, पहले दिन तक एक भी transaction नहीं हुई, इन दोनों के बीच में एक transaction हो जाए, यहां तक तो zero, zero plus seven minus six one, और जीरोवें दिन तक जीरो transaction हुई है और फिर जीरो में और दूसरे दिन के बीच में पहली transaction हो गई, तो सात माइनस नौ माइनस दो, तो जीरो, एक तो ये आया था पहले दिन एक transaction हो गई उसमें जीरो बनता है, तो zero versus minus two versus one, तो मेरे हिसाब से जो बेस्ट है वो वन है। और वो वन कैसे आया आपके पास कि पहले दिन तक कोई transaction नहीं हुई हो और जो इकलौती transaction है वो पहले और दूसरे दिन के बीच में हो जाए, तो वो आपको एक रुपया देगी, वही जीत गई। अब इसको बनाने की कोशिश करते हैं, देखिएगा तीसरे दिन तक एक transaction, हमने कहा दूसरे दिन तक ये एक transaction में इतना बन रहा है, एक तो ये कैंडिडेट हो गया, या दूसरे दिन तक कोई transaction नहीं हुई और जो इकलौती transaction है दूसरे दिन तक जीरो transaction है, जो इकलौती transaction है वो दूसरे तीसरे दिन के बीच में हुई, उससे आया six minus seven minus one plus zero minus one. और पहले दिन तक जीरो transaction, फिर तीसरे और पहले के बीच में एक transaction हो गई, तो zero plus six minus six is zero, तो जीरो ही आया। और जीरोवें दिन तक जीरो transaction और जो इकलौती transaction है, जो एक transaction चाहिए वो इन दोनों के बीच में होगी, six minus nine is minus three, minus three, तो minus one versus minus three versus zero plus versus one, तो अपना वन जीत गया, तो वी वुड कीप वन। ठीक है, अब चौथे दिन तक एक ही transaction, ध्यान से देखिएगा, बने रहिएगा आप सवाल में। चौथे दिन तक एक transaction करके कितने पैसे कमा सकते हैं आप। तीसरे दिन तक एक transaction का एक रुपया यहाँ आ जाता है, तीसरे दिन तक जीरो transaction हुई हो और एक transaction इनके बीच में हो जाए, ठीक है, तो तीन माइनस सिक्स ये माइनस थ्री दे रहा है, जीरो प्लस ये माइनस फोर दे रहा है, जीरो प्लस ये माइनस थ्री दे रहा है, जीरो प्लस ये माइनस सिक्स दे रहा है, तो सब नेगेटिव आ रहा है, एक रुपया बस यहीं बन रहा है, तो दैट इज बेस्ट। अब यहाँ देखते हैं, ये versus this versus this versus this versus this versus this, तो ये तो एज इट इज आता है, इसके अंदर दिस प्लस आठ माइनस तीन, दिस प्लस आठ माइनस छः, दिस प्लस आठ माइनस सात, दिस प्लस आठ माइनस छः, दिस प्लस आठ माइनस नौ, तो जो मैक्सिमम आएगा ना वो ये वाला आएगा कि चौथे दिन तक जीरो transaction हुई थी और जो इकलौती transaction वो चौथे और पांचवें दिन के बीच में हो गई, आठ माइनस तीन, उसने पांच रुपए दे दिए, तो यहाँ पर आपका आंसर आएगा पांच। कि पांचवें दिन तक एक ही transaction अलाउड हो तो आप मैक्सिमम पांच रुपए बना सकते हो जो इन दोनों के बीच में है। ठीक है, आई होप ये समझ में आया होगा। तो मैं इसको ना एक बार थोड़े से बड़े कैनवास पे मैं साथ में लिखना भी चाहूँगा, आंसर साथ में लिखना चाहूँगा, तो बड़े कैनवास पे सॉल्व करना चाहता हूँ। मैं इसे दोबारा ट्राई करता हूँ, मैं इसे मिटाता हूँ, थोड़ा सा स्कोप बढ़ाता हूँ, हमारे पास लिखने की जगह ज़्यादा आ जाएगी। ठीक है, तो zeroth transaction, first transaction, second transaction, third transaction, और जो अपने पास कीमतें थी nine, I do not remember it, nine six nine six seven six three eight, nine six seven six three eight, nine six seven six.
three eight. मैं दोबारा से इसको भरूंगा, लेकिन इस बार मैं लिखवाऊंगा भी आपको, आपको लिखवाऊंगा भी साथ साथ कि वो कौन सी transaction है जो जहाँ पर जीत रही है। रिजल्ट साथ में लिखते तो ज़्यादा समझ में आने लगता है। यहाँ सब जगह रहेगा जीरो, एक भी transaction अलाउड नहीं है तो आप पैसे कुछ बना ही नहीं सकते हैं, सब जगह जीरो। अब पहला ही दिन जीरो दिन है, कितनी मर्जी transaction हो, रेट तो बदल नहीं रहा, तो जीरो। सोचो ना, आपको पहले दिन तीन transaction अलाउ कर दी, तो पहले दिन ही आपने तीन बार buy sell buy sell buy sell कर लिया, कुछ कर थोड़े ही लोगे, नौ पे ही खरीद रहे हो, नौ पे ही बेच रहे हो, जीरो पे ही रहोगे। तो that is also not going to help you. अब यहाँ पर कोशिश करते हैं, एक बार ये वाला स्पॉट समझाता हूँ कि आठ पांचवें दिन तक तीन transaction करके मैक्सिमम कितने पैसे कमा सकते हो। अगर कोई मुझे ये बता दे चौथे दिन तक तीन transaction करके मैक्सिमम कितने पैसे कमा सकते हो, एक तो कैंडिडेट ये हो गया, ये value as it is contribute करेगी। दूसरा, अगर चौथे दिन तक दो transaction पता लग जाए ना, उसका maximum profit पता लग जाए, तो that value plus जो तीसरी transaction है वो इन दोनों के बीच में कर दूंगा, वर्सेस अगर तीसरे दिन तक ही दो transaction हो जाए तो तीसरी transaction इन दोनों दिन के बीच में कर दूं, दिस प्लस दिस प्लस इन दोनों का गैप वर्सेस दिस प्लस इन दोनों का गैप वर्सेस दिस प्लस इन दोनों का गैप वर्सेस दिस प्लस इन दोनों का गैप। तो ये सारे आपस में फाइट करेंगे, जो मैक्स होगा वो यहाँ आ जाएगा। तो now we would start writing, you would get to know. ठीक है, देखिएगा मैं यहाँ लिखता हूँ जैसे, तो भाई या तो यही भाई साहब आते यहाँ पे चाहिए थे, एक वन नथ डे तक अगर वन transaction अलाउड हो तो कितने पैसे बनेंगे, अगर जीरो डे में एक transaction हो या तो वो, या जीरो डे पे जीरो transaction अलाउड हो और पहली transaction इन दोनों के बीच में हो जाए, तो इससे आएगा six minus nine minus three, इससे आएगा जीरो, जीरो इज मोर, तो जीरो विंस, तो we would keep, we would keep zero. और ये वाला जीरो पता है क्या रिप्रेजेंट करता है कि पहले दिन ही आपकी एक transaction हो गई है। ये असल में पता है क्या है, बी जीरो एस जीरो, एक transaction दिखा रहा है, bought on zero day sold on zero day. और टू पता है क्या होगा, bought on zero sold on zero, bought on zero again sold on zero again. और ये क्या है, पहले दिन ही तीन, जीरो दिन को तीन transaction, bought on zero sold on zero, bought on zero sold on zero, bought on zero sold on zero. तो आपका यहाँ पर आंसर पता है क्या आ गया, bought on zero sold on zero. इस दिन तक एक transaction अलाउड होती तो आप मैक्सिमम जीरो रुपए बना सकते हो, वो तभी तभी बना सकते हो जब bought on zero and sold on zero, या बॉट ऑन वन और सोल्ड ऑन वन से भी उतने बनेंगे। पर अगर आप bought on zero sold on one try करोगे ना तो आपको माइनस तीन बन जाएंगे, जो कि बुरी बात हो जाएगी। अब इसको करते हैं, इस दिन तक एक transaction मैक्सिमम अलाउड होती, या तो पहले दिन तक ही एक मैक्सिमम transaction ले लो, या पहले दिन तक जीरो transaction और एक transaction इन दोनों दिन के बीच में। तो जीरो प्लस इन दोनों का गैप कितना है, वन, तो ये आपको वन दे रहा है, ये तो जीरो दे रहा था। और ये कितना देगा, इसको देखते हैं एक बार, जीरो प्लस सात माइनस नौ होता माइनस दो, तो इन तीनों में सबसे ज़्यादा है वन है, तो ये वाला जीता वन। दिखाता हूँ मैं कैसे लिखेंगे इसे, तो वन आ गया, bought on one sold on two, तो this is one transaction only. तो which is better than bought on, of course यहाँ बाय करके यहाँ सेल करोगे एक रुपया बचेगा, तो bought on zero sold on zero से बेटर है, ठीक है। अब यहाँ देखते हैं, तो इसके लिए या तो यही आएगा या जीरो प्लस इन दोनों गैप विच इज माइनस वन, नहीं जीता वो, जीरो प्लस इन दोनों गैप दैट इज आल्सो जीरो, नहीं जीता वो, जीरो प्लस इन दोनों गैप विच इज माइनस थ्री, नहीं जीता वो, तो वन ही जीत गया। तो यहाँ भी आ गया one bought on one sold on two. In fact सोच के देखिए ना, मैं ये कहता हूँ इस दिन तक, इस दिन तक आप मैक्सिमम एक transaction में कितने पैसे कमा सकते हो, तो वो transaction इन्हीं के बीच में हो सकती है, बॉट वन सोल्ड टू, और कुछ नहीं हो सकता। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ के लिए चौथे दिन तक एक transaction अलाउड हो तो या तो तीसरे दिन तक एक transaction में maximum profit वो जिताएगा, या तीसरे दिन तक जीरो transaction और एक इनके बीच में हो जाए, या दूसरे दिन तक जीरो और एक इनके बीच में हो जाए, या पहले दिन तक जीरो और एक इनके बीच में हो जाए, या जीरो दिन तक जीरो, जीरो दिन तक जीरो transaction और एक इनके बीच में हो जाए। तो देखते हैं कौन सी, ये तो वन यू का ही कॉन्ट्रीब्यूट कर रही है, तो zero plus this is minus three, zero plus minus four, zero plus minus three, zero plus minus six. तो बाकी सारी नेगेटिव हैं क्योंकि ये सेलिंग का प्राइस बड़ा बर्बाद है, तो पुरानी ही जीत गई, मैक्स वही दे रही है, one bought one sold two. अब यहाँ देखते हैं, यहाँ पर अमेजिंग होगा। एक तो यही कैंडिडेट है, पाँचवें दिन तक एक transaction, एक तो यही कैंडिडेट है कि चौथे दिन तक एक transaction हो चुकी हो, या चौथे दिन तक जीरो हुई हो और एक जो चौथे दिन तक तो जीरो हुई है और जो एक transaction आपको चाहिए वो इन दोनों के बीच में हो गई, that will give you five rupees, five, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा एक कैंडिडेट आ गया, इसकी वजह से फाइव, इसकी वजह से आएगा जीरो प्लस इन दोनों गैप इज टू, इसकी वजह से आएगा जीरो प्लस वन, इसकी वजह से वन आएगा, यहाँ लिख देता हूँ, इसकी वजह से आएगा जीरो प्लस इन दोनों की का गैप टू, यहाँ पर आएगा जीरो प्लस इन दोनों गैप माइनस वन, तो minus one two one five two और वन के अंदर मैक्सिमम फाइव है, तो मैं सब मिटाता हूँ और फाइव रख लेता हूँ। फाइव यहाँ से आया, यहाँ से आया था, उसको रख लेता हूँ, देखिएगा ध्यान से वो क्या है, फाइव है bought on four and sold on five, of course तीन आठ। तो इस दिन तक अगर आप एक ही transaction करोगे तो चार को खरीदें, पाँच को बेचें, आपके पास पाँच रुपये बचेंगे, वही आपका सबसे ज़्यादा एक्सट्रीम है। अब यहाँ तक आपको अगर दो transaction करनी ही हो, देखते हैं, तो एक तो ये है कि देखो इससे पहले वाले दिन दो transaction हो रखी हैं, या तो वही है, या इससे पहले वाले दिन दिख रहा है आपको एक transaction हो रखी है और एक transaction इन दोनों दिन के बीच में कर लो, तो इस दिन खरीद के इसमें बेचोगे तो छः माइनस नौ माइनस तीन मिलेंगे, तो zero plus minus three versus zero, तो जीरो ही बेटर है। तो यहाँ पर तो आ गया जो पहले से आ रहा है चलते हुए, zero B zero S zero B zero S zero. अब यहाँ पर देखते हैं दूसरे दिन तक दो transaction, या तो पहले दिन की दो transaction वो यहाँ दिख रही है आपको, या तो वही है, या पहले दिन तक एक transaction जो ये रही और एक transaction के बीच में, तो जीरो और वर्सेस एक transaction के बीच में, तो जीरो प्लस वन एक ये हो गया, या जीरो दिन तक ही एक transaction हो चुकी है और एक एक transaction जीरो दिन तक एक transaction हो चुकी है, एक और चाहिए आपको दो बनाने के लिए, एक इनके बीच में हो गई, सात माइनस नौ माइनस दो, तो zero plus minus nine, seven plus minus nine is minus two, और यहाँ वाली कितनी देरी थी, zero plus seven minus six one, तो माइनस टू वन और जीरो के अंदर कौन जीता, वन जीत गया। तो we would keep the transaction that we are getting from here. देखिएगा वो क्या होगी, लिखता हूँ मैं आपके सामने लिखूंगा एक रुपया, और वो है क्या, बी जीरो एस जीरो थी और फिर बी वन एस टू। दूसरे दिन तक दो transaction कमा करके आप मैक्सिमम एक रुपया बना सकते हो। वो कैसे, B zero S zero zero बना, फिर बी वन एस टू, तो दो transaction भी हो गई और आपका यहाँ से एक रुपया बच भी गया। और तीसरे दिन तक दो transaction करके मैक्सिमम कितने रुपये बना सकते हो, या तो दूसरे दिन तक दो कर ली हो या दूसरे दिन तक एक करी हो और एक इन दोनों के बीच में कर लो। तो देखते हैं, एक पहले का और सिक्स माइनस सेवन होता माइनस वन, तो one plus minus one is zero. या पहले दिन तक ही एक कर लियो और एक इन दोनों के बीच में कर लो, तो जीरो प्लस इन दोनों गैप इज जीरो, तो जीरो ही रहा। एक जीरो दिन पे हो गई थी और एक इन दोनों के बीच में कर ली, six minus nine is minus three, तो zero plus minus three is minus three, तो माइनस थ्री जीरो जीरो और वन के बीच का मैक्स हुआ वन, तो वन जीत गया और हमने रख लिया one B zero S zero B one S two जो अपना आ रहा था। चौथे दिन तक दो transaction, या तो तीसरे दिन तक दो transaction करिए वही जीतेगा, या तीसरे दिन तक एक और एक इनके बीच में, तो वन प्लस इनके बीच वाली हमें देगी minus three minus two, one plus इनके बीच वाली देगी minus four, one plus minus four is minus three, one plus इनके बीच वाली देगी minus three, one plus minus three is minus two, इनके बीच वाली देगी minus six, zero plus minus six is minus six, तो minus six minus two minus three minus two versus one. ठीक है, मतलब अगर इस दिन तक एक transaction हुई होती और तीस दूसरी transaction इनके बीच में करोगे तो माइनस टू पे रहोगे, इस दिन तक एक transaction हुई है और दूसरी इनके बीच में करोगे तो माइनस थ्री पे रहोगे। तो इफेक्टिवली हर जगह नेगेटिव था, सिर्फ यहाँ पर ही वन था कि इससे पहले दिन ही इससे पहले दिन ही दोनों transaction हो गई हो, तो हमारा वन जीत गया, ये वाला वन जीत गया, तो हमने वही रख लिया B zero S zero B one S two. अब यहाँ बनाने की कोशिश करता हूँ, ध्यान से देखिएगा, देखते हैं। पांचवें दिन तक दो transaction, तो चौथे दिन तक दो transaction का आंसर तो है ही है, या चौथे दिन तक एक हुई हो और दूसरी ये हो जाए तो आठ माइनस तीन होता है पाँच, पाँच प्लस एक छः, बहुत बढ़िया बात। तीसरे दिन तक एक, एक इनके बीच में हो जाए, आठ माइनस छः दो, दो प्लस एक इज तीन, यहाँ तक एक transaction एक रुपया इसका, आठ माइनस सात एक, एक प्लस एक इज दो, यहाँ तक जीरो, आठ माइनस छः दो, यहाँ तक जीरो, आठ माइनस नौ इज माइनस वन। ठीक है, तो minus one two two three six one लड़े आपस में, सिक्स जीत गया, तो हमने सिक्स रखा, बहुत ध्यान से देखिएगा, सिक्स रखा जो यहाँ से आया था वो क्या है, पांचवें दिन तक दो transaction के पैसे चाहिए थे, चौथे दिन तक एक transaction का एक रुपया और दूसरी transaction ये हो गई, तो इसके पांच रुपये, तो एक प्लस पांच छः, तो बी वन एस टू और जो ये अभी आई है ये है B four S five, B one S two और बी फोर एस फाइव, तो पांचवें दिन तक दो transaction हो गई आपके और आपके छह रुपये बचे, एक रुपया यहाँ और पांच रुपया यहाँ, छह रुपये बचे। अब इसको भी ऐसे ही भर लेंगे, देखते हैं पहले दिन तक तीन, तो जीरो में दिन तक तीन या जीरो में दिन तक दो और एक इनके बीच में, तो वो तो देगी माइनस थ्री, माइनस थ्री और जीरो में जीरो ज़्यादा है तो हम जीरो रख लेंगे। B zero S zero, B zero S zero, B zero S zero, तीन transaction हैं। अब यहाँ दूसरे दिन तक तीन transaction, या तो पहले दिन तक तीन transaction या पहले दिन तक दो और एक इनके बीच में, तो सेवन माइनस सिक्स यहाँ देगा one, zero plus seven minus six one, जीरोवें दिन तक दो और तीसरी इनके बीच में, seven minus nine is minus two, तो माइनस टू वन और जीरो में वन जीत गया, तो we will keep one. One वो है B zero S zero, B zero S zero, sorry B zero S zero, B zero S zero and B one S two. तो दूसरे दिन तक तीन transaction मैंने आपकी लिखा दी और एक रुपया हो गया। तीसरे दिन तक तीन transaction, एक ये है, फिर one plus six minus seven होता है minus one, one plus minus one is zero, zero plus six minus six होता है zero, zero plus six minus nine होता है माइनस थ्री, तो minus three zero zero one के अंदर वन जीत गया, तो अपना आंसर आ गया जो ये था, जो ये था यूं का यूं, B zero S zero, B zero S zero, B one S two. अब यहाँ करते हैं बात, चौथे दिन तक तीन transaction, या तो तीसरे दिन तक तीन transaction या तीसरे दिन तक दो और एक इनके बीच में, तो one plus three minus six होता है minus three, one minus three is minus two, one plus minus four is minus three, zero plus minus three is minus three, zero plus three minus nine six होता है, माइनस सिक्स होता है, zero plus minus six is minus six, minus six minus three minus three minus two और वन के बीच में से वन जीत गया, तो हम वन रखेंगे और अपना यहाँ पर आ गया। चौथे दिन तक तीन transaction, वो हैं B zero S zero, B zero S zero, B one S two. पांचवें दिन तक तीन transaction, देखते हैं, या तो चौथे दिन तक तीन transaction ले लो या चौथे दिन तक दो और जो तीसरी transaction है इनके बीच में हो गई, तो आठ माइनस तीन पाँच और एक छः। तीसरे दिन तक दो के पैसे ये रहे और तीसरी transaction इन दोनों के बीच में हो गई, तो आठ one plus eight minus six, eight minus six is two, one plus two is three, one plus eight minus seven is one, one plus one is two, zero plus eight minus six is two, zero plus eight minus nine is minus one, तो minus one two two three one, minus one two two three six और वन का max is six, we will keep six. तो देखिएगा मैं यहाँ सिक्स लिख देता हूँ, वो सिक्स किसको डिनोट करता है और कहाँ से आया है।
वो सिक्स आया है यहाँ से, तो एक यहाँ का था और एक इनके बीच में हो गई, तो वो क्या लिखा गया, B zero S zero, B one S two, B four S five. ठीक है, तो देखिए तीन transaction हैं ये, पहले दिन खरीदा पहले दिन बेच दिया, बी वन को खरीद वन को खरीदा दो को बेच दिया, चार को खरीदा पाँच को बेच दिया, इस दिन खरीद के इस दिन बेचा तो जीरो रुपीज़, इस दिन खरीद के इस दिन बेचा तो एक रुपया बचा, और फिर चार को खरीद के पाँच को बेचा तो पाँच रुपये बचे, तो पाँच एक छः, छः रुपये बचेंगे आपके। तो हमने निकाल लिया ऐसा। ठीक है, तो काफ़ी आसान है, एक बार बस फॉर्मूला समझ में आने की बात है। Let's try to code it, फिर इसको थोड़ा ऑप्टिमाइज भी कर सकते हैं, उसके बारे में भी सोचेंगे। ठीक है जी, ये आ गया अपने पास array of I, scanner dot next int. अब हमें के और चाहिए, कितनी transaction चाहता है बंदा, तो नंबर ऑफ transactions मैंने रोज़ पे रखा था और ज़ीरो से बनाई थी, जैसे तीन transaction है तो चार रो बनाई थी, zero one two three four, k plus one, और यहाँ पर तो जितना एरे की लेंथ है उतना ही आएगा। तो जैसे अगर छः लेंथ का एरे था तो एक दो तीन चार पाँच छः, छः कॉलम्स हैं, तो मैंने बना लिए उतने ही। ठीक है, अब देखिए पहले रो और पहले कॉलम में तो ज़ीरो ही रहना है, तो उसको तो कुछ करना नहीं, यहाँ से चलाना है। For int transaction equal to one, transaction less than equal to k, transaction plus plus. रोज में transaction है तो बाहर transaction का loop. For int day equal to one, day less than array dot length, day plus plus. Columns में आपके डे हैं तो डे बढ़ेंगे। ठीक है, हमको निकालना है dp ऑफ टी डी कि डीएथ डे तक टी transaction करके कितने पैसे बन सकते हैं। ठीक है, तो एक तो बात ये थी कौन कौन फाइट करता है, डी माइनस वन डे तक ही टी transaction हो जाए, एक तो ये बात है। एक क्या है भाई, डी से पहले पहले वाले दिनों के अंदर, डी से पहले पहले वाले दिनों के अंदर टी माइनस वन transaction हो जाए और टीवी transaction उन दोनों दिनों के बीच में हो जाए। देखो मैं क्या बोल रहा हूँ, हमें चाहिए डीएथ डे तक टी transaction में मैक्सिमम पैसे कितने बनेंगे। तो मैंने बोला डी माइनस वन डे तक ही टी transaction हो जाए तो क्या बात है, तो यही कर भी रहे थे। अगर यहाँ की वैल्यू चाहिए, यहाँ की वैल्यू चाहिए तो हम क्या किस सबका कॉम्पीट करा रहे थे, देखिएगा एक बार ध्यान से। यहाँ की वैल्यू के लिए पांचवें दिन तक तीन transaction के लिए भैया उससे चौथे दिन तक ही तीन हो जाए, एक तो ये है, या पांचवें से पहले जितने भी दिन हैं, चौथे दिन तक दो हो जाएं और तीसरी इनके बीच में, तीसरे दिन तक दो हो जाएं और इनके बीच में, दूसरे दिन तक ही दो transaction हो जाएं और तीसरी इनके बीच में, पहले दिन तक ही दो transaction हो जाएं और तीसरी इनके बीच में, जीरोवें दिन तक ही दो transaction हो जाएं और तीसरी इनके बीच में। तो these versus that, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, मैंने सीधा इसके अंदर D minus one, D minus one day तक जो टी transaction हो जाए वो तो डाल ही लिया। अब मैंने एक लूप लगाया for int previous days equal to zero, previous day कहाँ तक आएंगे, डी तक आएंगे, डी को टच नहीं करेंगे, डी से पहले पहले, ठीक है। तो उनका प्रॉफिट, ठीक है, लास्ट transaction, लास्ट transaction मतलब देखो ना, एक तो हम निकालते हैं profit till PD, previous day तक कितनी, प्रीवियस डे नहीं है वो, पास्ट डे, पास्ट डे और टी माइनस वन transaction का profit till T minus one transaction, तो कैसे मिलेगा, टी माइनस वन transaction के लिए पास्ट डे में कितना प्रॉफिट था मिल गया मुझको। देखो हमें क्या चाहिए, डीएथ डे तक टी transaction में कितना होगा, मैंने बोला डी माइनस वन डे तक टी transaction में कितना होगा, वो तो उसमें डाल ही लिया, जो कंपीट कर रहे हैं ना लोग, तो ये वाला तो यूं का यूं डलता ही तो डाल ही लिया। अब ये जब लोग आते हैं ये अपना प्रॉफिट प्लस इनके प्राइस का गैप लेकर आते हैं, ठीक है। मैंने अभी क्या उठाया, अभी भी क्या उठाया है कि मैं इन पास्ट डेज में लूप लगा रहा हूँ, पास्ट डेज में जीरो से लेकर डी तक नहीं आया, उसे छोटा छोटा रहा और हर एक के लिए टी माइनस वन transaction का वैल्यू देखा, तो पास्ट डे में टी माइनस वन transaction पे कितनी वैल्यू पड़ी थी, मतलब बेसिकली मैं ये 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 उठा रहा हूँ, ये सब उठा रहा हूँ, उठाया इनको, और फिर टीएथ टीएथ profit, profit of Tth transaction, profit Tth, Tth transaction से कितना प्रॉफिट होगा, तो वो कितना होगा टीएथ transaction से प्रॉफिट, वो होगा आज का दिन का price, array of today which is day minus array of past day, ये प्रॉफिट उससे होगा। तो अगर profit till T minus one, T minus one transaction का प्रॉफिट और टी एथ transaction का प्रॉफिट अगर ये ज़्यादा हो गया, असल में हमें मैक्स निकालना है, तो मैं इसमें ऐसा करता हूँ ना, ऐसा लिखने के बजाय मुझे लिखना चाहिए int max equal to integer dot max value, ठीक है। अगर इसने, इस डे ने टी माइनस वन transaction और फिर जो अपनी टी एस transaction करके मैक्स को हरा दिया, तो हम मैक्स को अपडेट कर लेंगे।
profit till T minus one plus profit of T th transaction, T th transaction से एक मैक्स आएगा और फिर फाइनल निकल कर हम कंपेयर करेंगे इस मैक्स को। इस मैक्स को हम इनिशियलाइज ही कर सकते थे शुरुआत में नीचे वाले से कि भाई T transactions in D minus one days से इसको इनिशियलाइज ही कर सकते थे। इसको इस डब्बे से इनिशियलाइज कर दिया, इस डब्बे से इनिशियलाइज कर दिया और दिस प्लस दिस गैप। अब क्या फाइट कर रहा हूँ, मैक्स में इनिशियली ये डाल दिया और क्या कर रहा हूँ check, this plus this minus that, इससे ज़्यादा है तो उसे अपडेट कर दे। ऐसा हर एक के लिए करके देख रहा हूँ, ठीक है। तो इवेंचुअली मैं क्या करूँगा, जो ये मैक्स निकल कर आएगा इसको D P of T D में डाल दूंगा। दोबारा ध्यान से देखो, मैंने मैक्स में क्या डाला, D P of T D minus one, मैंने इसके अंदर डाला D P of T D minus one, ये वाला चीज़ डाल लिया। अब मैं क्या डालना चाह रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा, उसके बाद दिस प्लस ये गैप, दिस प्लस ये गैप, दिस प्लस ये गैप, इनमें जो ज्यादा है दिस प्लस ये गैप, दिस प्लस ये गैप, तो ये मैक्स निकाल रहा हूँ उस चीज़ का, और इन सब में जो सबसे ज़्यादा होगा वो यहाँ पर डंप हो जाएगा, ठीक है। तो अपना कोड हो गया है, इसको हम ऑप्टिमाइज कर सकते हैं। मैं इसको ऑप्टिमाइजेशन दो सेकंड में सिखाऊंगा, पहले इतना ही करेंगे हम। D P of K N, N minus one, index N minus one होगा लास्ट। लाइए इसे चला के देखेंगे, ठीक है। तो लेट अस से तीन दिन हैं, दस, बीस, तीस और एक transaction के लिए मैं इसे चला के देखता हूँ, ऐसे ही देखते हैं चलता है कि नहीं चल रहा है। सबमिट करके देखते हैं तो करेक्ट आंसर भी आ रहा है। उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा। अब इसको करेंगे ऑप्टिमाइज, अब इसे करेंगे ऑप्टिमाइज। देखो ये एन क्यूब है, फॉर में फॉर में फॉर, ठीक है। तो एक जगह पे ना आप ध्यान तुम्हारे को लगाना होगा और देखना होगा हम कुछ बेटर कर सकते हैं क्या, बेटर कुछ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो लूप चलाया था ना, ये जो लूप चलाया था, इस लूप से बचा जा सकता है। इस लूप से बचने की कोशिश करेंगे, देखिएगा कैसे। देखो जी, अम, ओके, कुछ वैल्यूज़ डालनी पड़ेंगी हमें। मैं एक रैंडम तरीके से सॉल्व करूँगा, रैंडम वैल्यूज़ डाल के सॉल्व कराऊंगा, तो देखिएगा, बने रहिएगा मेरे साथ, ठीक है। ये लेट से आपकी वाई एक्सेस है, ये आपकी एक्स एक्सेस है, ठीक है। ज़ीरो वन टू, यहाँ वैल्यू पड़ी है X zero, X one, X two, X three, X four, X four, X five, और यहाँ पर वैल्यू पड़ी है एक्स, एक्स वाई बोलना चाहिए था मुझे, ओके।
मैं इन वैल्यूज़ को सही तरीके से डिनोट कर सकता था, एरे से डिनोट कर सकता था ना, वैल्यू 0 0, वैल्यू 0 1, ये वैल्यूज़ पड़ी हैं लेटेस्ट से, ठीक है, value 0 5, so on and so forth. तो बनाने दीजिए, ये जो ऑप्टिमाइजेशन अभी सिखा रहा हूँ इससे एन स्क्वायर हो जाएगा, तो ये हमारी सीखनी बहुत ज़रूरी है, टिके रहिएगा सवाल के अंदर, ठीक है। लेट से मुझे ये कैलकुलेट करना है, ये कैलकुलेट करना है, तो ये वैल्यू 25 है, ये क्या होती है, ये होती है मैक्स किसका, वैल्यू 24 का, और वैल्यू 14 प्लस जो यहाँ पे प्राइस होता है versus value 14 plus price of 5 minus price of 4, ठीक है। ये वर्सेस लिखना बड़ा ज़रूरी है, मैं इसको ध्यान से लिखता हूँ, इस पर पूरी मेहनत कीजिएगा, देखिएगा ये वाली वैल्यू किस किस का कंपटीशन है, value 24 versus value 14 plus 14 plus चौथे दिन तक एक transaction प्लस दो transaction चाहिए ना यहाँ पर, तो, तो दूसरी transaction 5 और 4 के बीच में, तो P five minus P four versus one three plus P five minus P three, ये वाली वैल्यू प्लस यहाँ का प्राइस माइनस यहाँ का प्राइस, तो तीसरे दिन तक एक transaction हो गई थी और दूसरी transaction इनके बीच में हो गई, वर्सेस, अब मुझे उम्मीद है कि अब आपको ये तो समझ में आता है, वर्सेस 1 1 पहले दिन तक ही एक transaction हो गई और दूसरी transaction 5 और 1 के बीच में, P five minus P one versus V ten plus P five minus P five minus P zero, ठीक है। तो इस सब के अंदर देखो, इस सारे वर्सेस के अंदर पी फाइव तो कॉमन ही है कि नहीं है, इन सब में प्लस पी फाइव तो कॉमन है, पहले वाले में नहीं है, पर इन सब में तो पी फाइव में कॉमन है। इन सब के अंदर मैं कुछ कॉमन करवाना चाहता हूँ, ये पी फाइव तो कॉमन है, तो मैं माइनस पहले लिख देता हूँ और प्लस पी फाइव बाद में लिख दूँ तो कोई बात थोड़ी, कोई गलत थोड़ी है, वो तो ठीक ही है, अभी भी सेम ही रहेगा। ओप्स, ठीक है, तो ये तो रहेगा। अच्छा जी, अब मैं कहता हूँ ये आपको चाहिए वैल्यू ऑफ 25 बनाने के लिए, वैल्यू ऑफ 25 बनाने के लिए इन सब का मैक्स चाहिए, value of 24 versus 14, 14 minus P four plus P five, one three minus price of 3 plus P five, one two minus P two plus P five, one one minus P one plus P five, one zero minus price of zero plus P five, ये आपको चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करते थे, इसके लिए हम अंदर वाला लूप चला रहे थे, ये तो सीधा मिल जाता था, फिर ये वाला लूप चलाते थे, ये वाला लूप चला के ही हमें वी वैल्यू 14 मिलती थी, माइनस पी फोर मिलता था और पी फोर। असल में हमें इन सब की वैल्यू में इंटरेस्ट नहीं है, हमें इन सब के मैक्स में इंटरेस्ट है।
जो इन सब का मैक्स होगा, जो इन सब का मैक्स होगा वही वैल्यू टू फोर से, लेट अस से देखो ना एक चीज देखो, जो इन सब का मैक्स होगा, मैं जिन पे गोले लगा रहा हूं, जो इन सब का मैक्स होगा, इस वैल्यू का, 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 उस मैक्स का नाम मैं लिख देता हूं एक बार को एम। अगर हम सिर्फ इतना करते, मेरे को इनका मैक्स पता होता और मैं मैक्स प्लस पी फाइव को वी ट्वेंटी फोर से लड़वा के यहां लिख देता तो सेम ही बात होती कि नहीं होती। देखो दोबारा से अपनी बात बोलता हूं, अभी मैं लगाता हूं लूप, अभी मैं क्या करता हूं, value two four, value two four तो अपने मैक्स में डाल के रख लेता हूं, फिर ये प्रीवियस डेज में लूप लगाता हूं, प्रीवियस डेज में लूप लगाता हूं, क्या करता हूं, ये वाली value plus this minus that, ये वाली value plus this minus that, ये वाली वैल्यू दिस माइनस दैट, इन सब का मैक्स से कंपैरिजन कर करके अपडेट करने की कोशिश करता हूँ। ये देख कर रहा हूँ T minus one transaction previous day और फिर array of day minus array of previous day, ये प्रॉफिट दोनों के ऐड किया, अगर ये मैक्स को हराने तो मैक्स को अपडेट किया, मैं लूप लगा के निकालने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, तो मैं ये बोल रहा हूँ अगर मेरे पास इनका मैक्स पड़ा होता, किसी तरह से इन सबका मैक्स पड़ा होता, इस पॉइंट पर आने से पहले इन सबका मैक्स पड़ा होता तो बहुत आसान हो जाता। मेरे पास V, V fourteen minus P four, V thirteen minus P three, V twelve minus P two, V eleven minus P one, V ten minus P zero का अगर मैक्स पड़ा होता तो मैं सिर्फ उस मैक्स को पी फाइव में ऐड करता, मैक्स को पी फाइव में ऐड करता और वी ट्वेंटी फोर से कंपेयर कर देता। मैं कंपैरिजन करने के बजाय अगर इन सब का मैक्स नहीं, V fourteen minus P four, V thirteen minus P three, V twelve minus P two, V eleven minus P one, V ten minus P zero का मैक्स मेरे पास पड़ा होता तो उस मैक्स को मैं पी फाइव में ऐड करता और max plus P five versus P V twenty four की लड़ाई करा के यहां पे डाल देता, जस्ट दैट मच करता। ठीक है, तो देखो वो कर सकता हूं कैसे, देखिएगा। तो हम इसको सारे को मिटाते हैं, इस सारे को मिटाते हैं, ये करने का हमको मौका मिलता है, प्लीज साथ दीजिएगा, आपका जुड़े रहना बहुत जरूरी है। लास्ट वाली रो को ना बनाना स्टार्ट करते हैं शुरू से, लास्ट रो को बनाना स्टार्ट करते हैं। हमें एन स्क्वायर नहीं करना पड़ेगा, एन क्यूब नहीं करना पड़ेगा, एन स्क्वायर में हम बात बना सकते हैं। ठीक है, ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं, ये तो जीरो होता है। मुझे ये सॉल्व करना है, तो मुझे बताइए वी ट्वेंटी वन क्या है। वी ट्वेंटी वन है V twenty versus versus V ten minus P zero plus P five. यहाँ तक जीरो में तक एक transaction और फिर एक इनके बीच में हो गई, तो उसे प्राइस ऑफ वन, और पी फाइव क्यों लिख रहा हूँ मैं, price of one plus price of one minus price of zero, यही होगा कि नहीं होगा। ठीक है, तो ना मैंने इसमें से ऑफ कोर्स ये दोनों का कंपैरिजन कराया और वी ट्वेंटी वन को अपडेट कर दिया। इसमें तो कुछ खास नहीं है, ये तो इतने में ही हो गया। मैंने V ten minus P zero को मैक्स में डाल के रख लिया। मैक्स में पड़ा है इस टाइम पे V ten minus P zero, ठीक है, और ये वाली वैल्यू मेरे पास आ गई वी ट्वेंटी वन। ये तो लूप के बिना ही हो जाएगा ना, ये वाला लूप के बिना ही हो जाएगा। V twenty versus V ten minus P zero plus P one के मैक्स से ही आ रहा है, ये तो बिना लूप के हो जाएगा। बस इतना मैंने किया कि जब इसको प्रोसेस किया तो V ten minus P zero को मैक्स में डाल के रख लिया, ठीक है, तो अपना वी ट्वेंटी वन आ गया। अब बात करते हैं इसकी वी ट्वेंटी टू की। वी ट्वेंटी टू कैसे आएगा? वी ट्वेंटी वन वर्सेस तीन लोगों का कंपैरिजन होगा, इस बार लूप चालू है, तीन लोगों का कंपैरिजन। कौन तीन लोग? V twenty one versus V eleven, V eleven minus P one plus P two, इनके बीच की transaction, तो plus P two minus P one versus V ten plus P two minus P zero plus P two minus P zero. तो मेरे पास मैक्स के अंदर V ten minus V P zero पड़ा ही था, तो कुछ भी करने से पहले मैंने इसको कैलकुलेट करने से पहले V eleven minus P one को इससे कंपेयर कर दिया और इस मैक्स को अपडेट कर दिया। अब ये मैक्स है, मैंने कुछ भी प्रोसेस करने से पहले, ये लूप चलाने से पहले, this versus this plus this, this plus this करने से पहले मैंने क्या किया, V eleven minus P one को इस मैक्स से कंपेयर किया और अपडेट कर दिया। अब वो V eleven minus P one और V ten minus P zero का मैक्स कंटेन करता है, ठीक है। अगर मेरा ये max V ten minus P zero और V eleven minus P one का मैक्स कंटेन करता है ना, तो मुझे ये तीनों को लूप लगा के कंपेयर करने की जरूरत नहीं है। मुझे क्या करने की जरूरत है, मेरे पास इनका मैक्स तो पड़ा ही है, तो इन दोनों का जो मैक्स हो उस मैक्स के अंदर पी टू ऐड करो, सिर्फ ये करो max plus P two max, इन दोनों का ये वाला गैप, ये वाला गैप, उसका जो मैक्स है मैक्स प्लस पी टू और वी ट्वेंटी वन की लड़ाई करा तो आपका आंसर आ जाएगा, आपका वी टू टू आ गया, ठीक है। हो सकता है अभी भी समझ में ना आया हो तो मैं एक और कराता हूँ प्रोसेस, देखिएगा। वी टू थ्री की बात करते हैं। वी टू थ्री को कैलकुलेट करने के लिए, वी टू थ्री को कैलकुलेट करने के लिए हम सारे कैंडिडेट लिखते हैं। एक तो भैया वी टू थ्री को कैलकुलेट करने के लिए चाहिए होता है वी ट्वेंटी टू, एक चाहिए होता है वी ट्वेल्व प्लस इनके बीच की transaction minus P two plus P three, एक चाहिए होता है वी इलेवन और इन दोनों के बीच की transaction minus P one plus P three, एक चाहिए होता है वी टेन और इनके बीच की transaction minus P zero plus P three, ठीक है, ये आपको चाहिए होता है। तो इन सब का मैक्स आपको चाहिए होता है। तो मैं कुछ भी करने से पहले V twelve minus P two को इस मैक्स से कंपेयर कर दूंगा और ये max V twelve minus P two का मैक्स कंटेन करता होगा। लूप नहीं लगाया अभी, बस V twelve minus P two का मैक्स मैंने उसमें V ten minus P zero था, V eleven minus P eleven का इफेक्ट था, V twelve minus P two का इफेक्ट उसमें डाल दिया, लूप नहीं चलाया अभी, बस इतना ही किया है। तो मेरे पास लूप लगा के इन तीनों का मैक्स निकालना था, मतलब इनका नहीं निकालना था, दिस प्लस पी थ्री का मैक्स निकालना था। मेरे पास इन तीनों का मैक्स पड़ा है, इन तीनों का मैक्स पड़ा है, तो मैं सिंपल उस मैक्स को पी थ्री में ऐड करके वी ट्वेंटी टू से कंपेयर ना कर दूँ, मैक्स प्लस पी थ्री को वी ट्वेंटी टू से ना कंपेयर कर दूँ, इन तीनों का मैक्स, बेसिकली इन तीनों का नहीं, V twelve minus P two, V eleven minus P one, V ten minus P zero का मैक्स मेरे पास पड़ा है, उस मैक्स में पी थ्री ऐड करके वी ट्वेंटी टू से कंपेयर कर दूँ, बात खत्म। ठीक है, तो मैं ये ऑप्टिमाइजेशन कर सकता हूँ, मैं ये ऑप्टिमाइजेशन कर सकता हूँ। मैं क्या कर सकता हूँ यहाँ पर, मैं लिखता हूँ, देखिएगा ज़रा ध्यान से। मैक्स में मैंने क्या डाला यहाँ पर, ये लूप चालू होने से पहले मैंने डाला डी पी ऑफ पिछली रो आपको चाहिए होती है टी माइनस वन ज़ीरो, ये है आपकी वैल। मैंने कहा था ना सबसे पहले आप क्या डालने हैं उसके अंदर, V ten minus P zero, V ten minus P zero. तो अगर मैं इस रो में हूँ तो प्रीवियस रो का पहला transaction मेरी टू है, तो मैंने टी माइनस वन रो का पहला, तो मैंने क्या उठाया, D P of T minus one zero की वैल्यू उठा ली। ठीक है, अब मुझे क्या करना होगा, तो बल्कि इसके अंदर आप ये भी नहीं डालिए, यहाँ नहीं डालिए इसको, इसमें आप डालिए इंटीजर डॉट मैक्स वैल्यू। ठीक है, अब जिस दिन पर आप पहुंचे, आप टी और डी के लिए आए हैं, आप लेटर से आप इस दिन के लिए आए हैं, लेटर से इस दिन के लिए आए हैं। ठीक है, अगर आप इस दिन के लिए आए हैं तो आपके पास जो ऑलरेडी मैक्स कंटेन करता होगा ना, मैं आपको एक पॉइंट और सॉल्व करा देता हूँ ताकि आपको पता लग जाएगा करना क्या है, वहाँ पर जो कोड लिखना है वो क्या कोड लिखना है उसका आपको अंदाजा हो जाएगा। आपका वी टू थ्री कैलकुलेट हो चुका है। ठीक है, अब आए हो आप वी टू फोर कैलकुलेट करने के लिए, अभी आपको अंदाजा लग जाएगा कोड क्या लिखना है। V two four, this is going to be come coming from V two three versus versus V thirteen minus V thirteen minus P three plus P four versus V twelve minus P two plus P four, V eleven मतलब ये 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 और ये, तो V eleven minus P one plus P four और V ten minus P zero plus P four, ये इससे आने वाला है, ये इस सबसे आने वाला है। आपके पास मैक्स में इस मोमेंट के ऊपर V ten minus P zero, V eleven minus P one, V twelve minus P two का मैक्स ऑलरेडी पड़ा है, इन तीनों का मैक्स आपके पास पड़ा है। तो उस मैक्स के अंदर आपको बस V thirteen minus P three, अगर आप टी कॉमा डी हो तो आपको अपने से प्रीवियस transaction पे जाना है, टी माइनस वन में जाना है और प्रीवियस डे में जाना है, डी माइनस वन में जाना है, दैट माइनस उस दिन का प्राइस।
उससे आपको एक वैल्यू मिलेगी, उसको आप मैक्स से कंपेयर करा दीजिए, जिससे आपके पास V thirteen minus P three का भी मैक्स मिल जाएगा। तो फिर लूप लगाकर मैक्स निकालने की जरूरत नहीं है, आपके पास इन सब का मैक्स है, that max plus P four, बस उतना ही आपका फाइट में आएगा वी ट्वेंटी थ्री के साथ, max plus P four, just that much would fight. तो आप क्या करेंगे देखिएगा, तो आप देखेंगे इफ पिछला transaction पिछला दिन माइनस उस दिन का प्राइस, उस दिन का प्राइस अगर ये आपके मैक्स को हराता है तो अपना मैक्स अपडेट कर लें। ये आपके मैक्स को हराता है तो अपने मैक्स को अपडेट कर लें। आपका मैक्स अपडेट हो गया। अब अगर मैक्स प्लस आज का प्राइस एरे ऑफ डी आपका DP of T minus one transaction एक कम, transaction उतनी ही, दिन एक कम, D minus one one of day तक अगर टी transaction हो जाए उसको हराता है तो मैक्स वाले को रख लें, वरना max plus array of T. Basically वो पूरा लूप लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी, वो लूप को आपने साथ साथ प्रोसेस कर लिया। ठीक है, this will get you the same answer. I will give it a run. This gave me an error. हाँ जी, गलती मिली हमें, मैक्स वैल्यू नहीं ना, अगर मैक्स निकाल रहे हो तो मिन वैल्यू से आपको इनिशियलाइज करना चाहिए उसको। ठीक है, तो छोटी सी मिस्टेक हो गई थी, वो मिस्टेक मैं करेक्ट कर लेता हूँ। अगर आप मैक्स निकाल रहे हैं तो आप अपने मैक्स को माइनस इन्फिनिटी से इनिशियलाइज किया करते हैं। ठीक है, तो अब इसे एक रन करके देखते हैं। जो हमने केस किया था उसके लिए सिक्स आंसर आ रहा था, इसका भी आंसर सिक्स आ रहा है। इसे सबमिट करके देखते हैं तो एक्सेप्ट हो रहा है। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा, उम्मीद करता हूँ आपको मज़ा आया होगा। तो मिलते हैं अगले सवाल में। Thank you very much.